दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि इंड्रॉइड ने इंड्रॉइड नॉगट का सक्सेसर इंड्रॉइड ओरियो को लांच कर दिया है 21 अगयस 2017 को तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक यही है कि आखिर इंड्रॉइड ओ किस तरीके से इंड्रॉइड नॉगट से बेतर है और क्या क्या इसके नएने फीचर्स हैं दोस्तों दिस इज नॉलेज का फंडा एंड माइसेल्फ अभिशेक सर्मा और वाचिंग इंड्रॉइड ओरियो वर्जन ओके हम बात करने वाले हैं आज इंड्रॉइड ओरियो के बा और धर्यूर बताओंगा कि सिस तरीके से शक करें कि आपका हैंड्रॉइड ओरियोग के कमपैटिबल है अजिसले उसbnमेंन दोस्तों देखते रहें इस वीडियो को इट लास्त तक जिससे कि आप इंचीजों को जान पाएं तो चलिए 따라 करते हैं दोस्तों दूस्तों मैं आपको बता दूँ के एंब्राइड ओरियो को एक और नाम से भी जानते हैं जिसको जानते हैं एंब्राइड ओट मिल के नाम से यह 8.0 ओफिस्यली वर्जन है जो कि लॉंच किया गया on 21 August during the first total solar eclipse in the US since 1917 मतलब 1917 के बाद total solar eclipse US में पहली बार देखा गया है उसी के दावरान इंब्राइड ओरियो को लॉंच किया गया the launch was conducted through the live stream इसी launch किया गया live stream के थ्रू new features included icon shape dot for notification more security option and autofill spill service and smart text selection and a picture in picture mode there are some very interesting features in the Android Oreo in comparison to the Android Nougat तो दोस्तों यहाँ पर कई Android के नए features और कई चांदार features आपको Android Oreo के अंदर देखने को मिलेंगे तो हम बात कर रहे हैं कुछ features के बारे में दोस्तों user interface for the experiences new experiences के लिए नए प्रकार के user interfaces में इस्तेमाल किये गए है user can now organize notification into the custom channel, customer channel के रूप में user अपने notification को क्या कर सकता, organize कर सकता and modify the alert for the entire channel developer can specify the importance of notification, there are also baggage on the application तो कहने का मतलब कि application पर बहुत ही सांदार तरीके से आप इसको notification वगरे को activate कर सकते हैं और notification को अपने according आप customize भी कर सकते हैं साथी साथ इसमें एक अच्छा feature आपको देखने को मिलता है जिसका नाम है पिक्चर इन पिक्चर मोड पहले शिर्प और शिर्प Android बेश टीवी पर ही अवेलेबल था लेकिन Android Oreo के बाद अब ये पिक्चर इन पिक्चर मोड आपको मुबाइल फोन पर भी देखने को मिलेग और ये मोड का मतलब ये है कि mean for the video so user can continue operating the device without interruption even while watching a video means that without interrupting yourself you can watch the video and you can also perform the any other activity on your mobile phone अगर आप अपने mobile phone को without disturbing use करना चाहते हैं का आप वीडियो देख रहे हैं but even आप इसको इसको इस्तेमाल ही करते रहना चाहरे है तो आपको एकदम से Android Oreo के अंदर ऐसी कोई समस्या नहीं होग मैं आपको बता दूं Android Oreo को सपोर्ट करने वाले कुछ हैंसेट्स जो कि ऑफिसियली इनाउस किये गये हैं जिसमें कि Nexus 5X है नेक्सस 6P है Google Pixel एक्सल है और भी बहुत से फीचर्स है आपको बता दूं बहुत से फीचर्ट फूचर में इसको अपडेट करेंगे मैं आपको बता दूं कि जो लेनेवो का के एट नोट हैंसेट आया है उस पर भी Android Oreo अपना जल्दी अपडेट देगा साथे साथा सायो में कि अभी कुछ हैंसेट लिस्स में है जिसमें नोट 4 है इसके बाद मिक्स है और भी कुछ ऐसे हैंसे हैं जो कि अभी हाल ही में लांच हुएं दोस्तों साथी साथ मैं आपको बता दूं कि कुछ और भी फोन जैसे कि Micromax का जो इनफाइनाइटी फोन आया है उस फोन को भी Android Oreo सपोर्ट करेगा और उस पर भी Android का ऑफिस्यली अपडेट आ जाएगा जल्दी मैं आपको बता दूं कि किस तरीके सा आप अपने मोबाइल फोन की केमपेडिबिल्टी को चेक कर सकते हैं कि आपका हैंड सेट Android Oreo के लिए केमपेडिबल है कि नहीं है तो मित्रों आपको लिं पास्वर्ट जो कि आप मोबाइल में लॉग इन है दोस्तों उसको आप डालने के बाद वहाँ पर आपको मेसेज आएगा अगर आपका हैंड सेट एक्चुल में केमपेडिबल है Android Oreo के लिए तो आपको मेसेज मिल जाएगा अधर्वाइस वहाँ पर लिखके मेसेज आएग तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज डियो सब्सक्राइब दे चैनल प्लीज शेयर वीडियो और प्लीज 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 बेल आइकन को दोस्तों जरूर दबाईए और ज्यादा बाइब बाइब